नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी को आपके अपने ही यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग जानेंगे कि munger university स्नातक पार्ट वन और पार्ट टू सेशन उन्नीस से बाईस और सेशन बीस से तेईस वाले स्टूडेंट का यदि फॉर्म फिलअप करवाया जाता है तो यहाँ पे जो फॉर्म फिलअप का प्रक्रिया होगा वो कैसे फॉर्म फिलअप का प्रक्रिया करवाई जाएगी और कैसे आप लोग को फॉर्म को फिलअप करना होगा। तो चलिए देखते हैं आज के इस वीडियो में कि आप लोग को किस प्रकार से फॉर्म को फिलअप करनी होगी यदि फॉर्म फिलअप का डेट जारी किया जाता है तो। तो देखते हैं कैसे आप लोग को फॉर्म फिलअप करना होगा। तो यदि आप लोग भी जानना चाहते हैं तो आप लोग हमारे इस वीडियो में अंत तक बने रहेगा और चैनल पर नए आए हुए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर दीजिएगा ताकि munger university से इसी तरह से इंफॉर्मेटिव वीडियो आप लोग के पास तुरंत पहुंचती रहे। तो चलिए देख लेते हैं। तो munger university से यदि फॉर्म फिलअप का डेट जारी किया जाता है तो कैसे आप लोग को फॉर्म फिलअप करना है। तो सबसे पहले आप लोग को munger university पर विजिट कर लेना है। munger university पर विजिट करने के बाद आप लोग को नीचे सेक्शन में दिखाई देगा स्टूडेंट लॉगिन, तो इस वाले ऑप्शन पर चले जाना। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने जो आप लोग को स्टूडेंट लॉगिन है उसका और यहाँ पे साइट खुल जाएगा। तो आप लोग को जो भी यूज़र आईडी और पासवर्ड मिला होगा, जो एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड रजिस्ट्रेशन करते समय जो भी मिला होगा वो आप लोग को यहाँ पे डालनी होगी। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एप्लीकेशन आईडी, पासवर्ड और रिमाइंडर मी क्लिक करके और यहाँ पे लॉगिन पर क्लिक कर देना। यदि आप लोग को लॉगिन नहीं हो पा रहा है तो आप लोग को पासवर्ड को फॉरगेट कर लेना है। तो चलिए मैं लॉगिन कर लेता हूँ। तो जैसे ही आप लोग लॉगिन कीजिएगा तो आप लोग को कुछ इस तरह का ऑप्शन शो करेगा। तो ऊपर में आप लोग को आईडी दिखाई देगा, जो भी आप लोग का आईडी है, और फोटो भी आप लोग को शो करेगा। तो आप लोग को यहाँ पे नोटिफिकेशन में आप लोग को दिखाई देगा आईडी कार्ड, रजिस्ट्रेशन स्लिप और जो भी आप लोगों ने सब्जेक्ट लिए हैं टोटली सब्जेक्ट आप लोग को यहाँ पे शो करेगा। तो आप लोग को जो भी फॉर्म फिलअप करने का जो यहाँ पे आएगा ऑप्शन, वो आप लोग को सिर्फ पेमेंट का यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे ही आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन किए होंगे तो एग्ज़ाम फॉर्म का जो रजिस्ट्रेशन हुआ था, जो पहले करवाया जाता था, तो वहाँ पे आप लोग कॉलेज में अपना डॉक्यूमेंट तो सबमिट कर चुके होंगे। तो आप लोग को यहाँ पे कॉलेज विजिट नहीं करना है, सिर्फ ऑनलाइन ही आप लोग फॉर्म को फिलअप कर सकेंगे। तो आप लोग को फॉर्म फिलअप करने के लिए यहाँ पे आप लोग को जैसे ही देख पा रहे होंगे क्लिक here का लिंक है, इसी तरह से आप लोग को पेमेंट का लिंक दिखाई देगा। तो पेमेंट में आप लोगों को वहाँ पे सिर्फ ओनली पेमेंट ही कटाना होगा। पेमेंट कटाने के बाद आप लोगों का जो भी पार्ट वन और पार्ट टू का फॉर्म है वो ऑनलाइन ही भरा जाएगा। तो पेमेंट का कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, आप लोग का एप्लीकेशन नंबर और सेशन और प्रोग्रामिंग और नेम, कॉलेज का नेम दिखाई देगा और आप लोग का जो भी कोर्स है वो आप लोग को शो करेगा और जो भी आप लोगों ने सब्जेक्ट लिया हुआ है वो आप लोग को शो करेगा। तो आप लोग को यहाँ से आप लोग को पेमेंट करनी होगी। और बत और बता दें कि आप लोग को यदि आप लोग एस सी कैटेगरी से आते हैं तो आप लोगों को बहुत ही कम पैसे लगने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप लोग को बता दें कि आप लोग को टोटल कितना अमाउंट लगने वाला है। तो आप लोग को यदि एस सी कैटेगरी से आते हैं तो आप लोग को तीन हंड्रेड रुपीज़ लगने वाला है। और यदि आप लोग अदर कैटेगरी से आते हैं तो आप लोगों को तीन हंड्रेड रुपीज़ से आप लोगों को ज़्यादा भी लग सकता है, जैसे कि आप लोग को फाइव हंड्रेड रुपीज़ भी लग सकता है। तो ये आप लोग को फी में फी में आप लोग को पेमेंट लगने वाला है। तो आप लोग को नीचे आना है और नीचे में आप लोग को एक ऑप्शन शो करेगा प्रिंट रिसिप्ट। तो आप लोग को इस रिसिप्ट को, पेमेंट रिसिप्ट को आप लोग को प्रिंट कर लेना और प्रिंट आउट को निकाल कर रख लेना, आगे भी आप लोग को ज़रूरत लगने वाला है। तो इस तरह से जो भी फॉर्म फिलअप करवाया जाता है बी ए पार्ट वन और पार्ट टू सेशन बीस से बाईस बीस से तेईस और उन्नीस से बाईस वाले स्टूडेंट के लिए या किसी भी स्टूडेंट के लिए यदि फॉर्म फिलअप करवाया जाता है तो इस प्रकार से आप लोग को फॉर्म भरना होगा। तो यहाँ पे आप लोग को इस तरह से सारी जानकारी आप लोग को मैंने बता दिया कि कैसे आप लोग को फॉर्म को फिलअप करना है और कैसे करवाया जाता है। तो ये आप लोग को जानकारी बतानी थी जो कि आप लोग को अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और हो सके तो दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। तो इसी तरह से आप लोग munger university से इंफॉर्मेशन वाली वीडियो पाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।